नमस्कार, शुरू करते हैं आज की क्लास। और <clears throat> जैसा कि हम क्लास में पढ़ाई से रिलेटेड बातें करते थे, आज हम स्ट्रेस फ्री रहने की बात करेंगे और एग्ज़ाम में कैसे अपने आप को मैनेज रखना है ये बातें करने वाले हैं। पहला सवाल आपका कि सर नब्बे नंबर बन जाएँगे क्या, ठीक है। दूसरा सवाल कि सर रीट पास हो जाएगा क्या, ठीक है। तीसरा सवाल कि सर याद नहीं हो रहा कैसे करें, ठीक है। परिस्थितियाँ बड़ी नाजुक है, पेपर नज़दीक है, आप बिल्कुल परेशान हो रहे हो। I know very well, मैं इस बात को अच्छी तरह से फील कर सकता हूँ क्योंकि ये परिस्थितियाँ थोड़े समय पहले हमने भी फेस करी है। और दूसरी बात, टेस्ट जितने दिए हैं, बहुत ज़्यादा टेस्ट दिए हैं, बहुत सारे टेस्ट दिए हैं जिनके माध्यम से अब खुद को जो है वो डेवलप किया है। तो ये बातें एक टेस्ट में भी जो है वो परेशानी क्रिएट कर देती है। ये तो एग्ज़ाम है, तो आप बिल्कुल, आपकी परेशानी जायज़ है, तनाव जायज़ है, होगा सभी को है। पहली बात बता दूँ, ये बातें हर एक विद्यार्थी कर रहा है, चाहे वो पिछली रीट में 144 वाला हो, 130 वाला हो, 120 वाला हो, चाहे फेल हो चाहे, ये बातें सभी के दिमाग में, आप अकेले नहीं हो, सभी के लिए ये जायज़ बात है। आगे क्या होगा कि भाई किसी को नहीं पता क्या होगा, मुझे नहीं पता क्या होगा, कैसा प्रश्न आएगा, सर पेपर औखा आएगा कि सौखा आएगा। भाई अंदाजा ये है कि पेपर पिछले जैसा ही आने वाला है। सर पेपर कौन बना रहा है, माध्यमिक शिक्षा या आरबीएससी, ठीक है। तो ये माध्यमिक शिक्षा बना रहा है, पंचायती राज जो है वो अधीनस्थ बोर्ड जो मेन पेपर बनाएगा, ये तो ठीक है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ही बना रहा है, तो क्यों परेशान हो रहे हो। अब कुछ लोग कह देते हैं अनजाने में कि सर ये होगा। तो ये बात ध्यान में रखनी है कि यहाँ करें क्या करें, आपके माइंड में पता नहीं कितनी टेंशन है, पता नहीं कितनी टेंशन है। आप एग्जाम से रिलेटेड हो, आप एग्जाम के अलग अलग विषय, साइकोलॉजी में क्या करेंगे, साइकोलॉजी में कैसे पढ़ेंगे, शिक्षण विधियाँ याद नहीं है, वो याद नहीं है, ये याद नहीं है, बहुत परेशानी है। हमें अपने आप को बैलेंस रखना है। कैसे रखेंगे, ठीक है, बिजी रख। मैं एक ही बात बताऊँगा कि अगर हम अपने आप को रिलैक्स करना चाहते हैं तो व्यवस्थित रखें, बिजी रखें, ठीक है। आप पढ़ाई करिए, आप ऐसा मत सोचिए कि सर हम जो है वो दो दिन पहले रिलैक्स हो जाएँगे। रिलैक्स नहीं होना है अपने को, वैसे रिलैक्स नहीं होना। वैसे किताब छोड़ के बैठोगे रिलैक्स तो कम होगे, दबाव में ज़्यादा आ जाओगे, तो ये नहीं करना। तो अपने आप को प्रयास करें रिलैक्स करने का, चाहे वो कोई भी एक्टिविटी हो। मैं नहीं बताने वाला आपको कि अपने आप को रिलैक्स कैसे करें। मैं तो ये चाहता हूँ कि आप खुद व्यवस्थित करें अपने आप को। मैं आज आपको सिर्फ यही बताऊंगा कि टाइम मैनेज कैसे कर सकते हो, टाइम बचा कैसे सकते हो और OMR शीट को फिल कैसे करना है, लैंग्वेज का सिलेक्शन किस तरह से ध्यान में रखेंगे और क्वेश्चंस को कैसे कंसल्ट करें। ये चार बातें बताने वाला हूँ। सबसे पहले बात करेंगे लैंग्वेज का, ठीक है। लैंग्वेज जो है लैंग्वेज का जो खेल है वो कुछ इस तरह से है। हमने लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू जो है वो बिल्कुल एग्जाम में फिल किया है, लेकिन नए विद्यार्थी परेशान होंगे। कारण सुन लो परेशान होने का। एक इतनी बड़ी किताब मिलती है, पेपर नहीं आता, अपने सोचते हैं दसवीं बारहवीं पेपर दिए थे, एक पेज दिया था, वैसा ही वैसा नहीं आएगा भाई साहब, पूरी किताब आती है, पूरी एक किताब आती है पेपर में, उसी में हिंदी, इंग्लिश, फारसी, ये वो फलाना दिमका सारी आ जाती है लैंग्वेज, दस एक लैंग्वेज आएगी, उसी में मैथ साइंस आएगा, उसी में एसएसटी आएगा। अननेसेसरी पेजेस को पेन के ढक से अटैच करके जैसे करके उनको एक जो बंडल सा बना लीजिए, यानी लैंग्वेज वन आपकी हिंदी है तो वहाँ पर आप पेन के ढक को अटैच कर लीजिए और उसके बीच में जितनी भी लैंग्वेज फर्स्ट है ना उनको एक साथ बांध लीजिए। नए विद्यार्थी की बात कर रहा हूँ, पुराने वाले पुराने खिलाड़ी है, ठीक है। और हमारा पेज जैसे ही उस हिंदी लैंग्वेज वन को पलटेंगे तो लैंग्वेज टू हमारी इंग्लिश वाली आनी चाहिए या पंजाबी जो भी आपकी लैंग्वेज है। तो इस बात का हमेशा ख्याल रखें कि पेन से या किसी आपको स्टेपलर नहीं मिलेगा वहाँ पे, सर स्टेपलर देना, मैं क्या करें स्टेपल कर रहा हूँ जी, रहने दो, ऐसा कुछ नहीं, मांगने से भी नहीं मिलेगी चीज़ें। आप पेन का ढक लीजिए, उसके अंदर जो है वो उतने पेजेस जो हमें नहीं चाहिए, ठीक है, उन पेजेस को आप इस तरह से फिक्स कर देंगे। उसमें फिक्स करके आप देखिए हिंदी लैंग्वेज वन खुल रही है, इंग्लिश लैंग्वेज टू खुल रही है, एक ही पेज पलटने पे। दूसरा जो आप क्या कर सकते हो, आप एसएसटी का पेपर अगर आपका है तो आप जो है वो मैथ साइंस वाले पेपर को दूसरे पेन से अटैच करके समय की बचत जो है वो कर सकते हो। ये ध्यान में रखें, समय की बचत से ज्यादा है सही लैंग्वेज को फिल करना। कई बार ऐसे प्राणी आएँगे वो लैंग्वेज वन में भी हिंदी कराएँगे, लैंग्वेज टू में भी हिंदी कराएँगे। सही लैंग्वेज जो आपके फार्म में भरी हुई है, जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म में भरी हुई है, वही सेलेक्ट करें, वही क्वेश्चन हल करें। और बीच में ये पेज पलटने वाला करने के लिए हमने आपको बता दिया, पेन से उसको अटैच कर दे, पेन से उसको एक तरह एक साथ बाँध के रख दे, पेन के ढक्कन से, ठीक है, वो टांगने वाला होता ना, वैसे समझ गए हो आप इजी वे में। ये दो कार्य जो है वो हर एक विद्यार्थी करेगा अगर उसे समय दो तीन मिनट चार मिनट बचाना है तो, क्योंकि लास्ट में जब क्वेश्चन करेंगे ना, क्वेश्चन करेंगे तो पेज पलटे जाएँगे बहुत सारे, उसमें समय लगता है और आदमी फ्रस्ट्रेट भी हो जाता है। उस समय की बचत के लिए ये काम आपने करना है, याद रखेंगे ये चीज, ठीक है। दूसरी बात आती है कि हम OMR शीट को फिल जो है वो टाइम को मैनेज कर रहे हैं, टाइम बिल्कुल मैनेज हो रहा है कि हम क्या करेंगे, हम 10 बजे हमारा पेपर जो है वो शुरू होने वाला है और चलेगा कितने बजे, बारह बजकर तीस मिनट पर ये चलेगा, या ढाई घंटे जो भी आपके ढाई घंटे है वो। अब ख्याल इस बात का रखा जाए, पहली बात तो घड़ी की डिमांड कर लेना भाई, घड़ी न हो तो रोड़ा मचा दियो, मतलब आप घड़ी आप डिमांड करोगे सर हमारे रूम में घड़ी होनी चाहिए और हर एक दस मिनट के पंद्रह मिनट के बाद आपकी आँखें घड़ी तक पहुंचनी चाहिए। अगर नहीं दे रहे हैं तो आप जो भी आप जो अपनी व्यवस्था है करेंगे, बिल्कुल करेंगे। घड़ी के बगैर जो है पेपर में परेशानियाँ बहुत आ सकती है, ठीक है। भी टाइम मैनेज तो तब करेंगे जब हमें टाइम का पता होगा।
हैं? हर दस पंद्रह मिनट बाद इस घड़ी को देखेंगे, ये टाइम हो गया, वो टाइम हो गया, इतना रह गया। अपनी स्पीड को कम और ज़्यादा भी करते रहेंगे, ठीक है। हमने मान लीजिए पहले आधे घंटे में सौ क्वेश्चन कर दिए इंटेलिजेंट विद्यार्थी, अब ढाई घंटे में पचास करने हैं, दो घंटे में करेंगे आराम से, बिल्कुल OMR शीट आराम से भरेंगे बिल्कुल। पहले एक घंटे के अंदर क्वेश्चन हुए तीस, अब करने एक सौ बीस डेढ़ घंटे में, भाई साहब भागना पड़ेगा, ठीक है। तो ये टाइम मैनेज करना है आपको। क्या करना है, इस समय लगना है और आपको फ्री होना है बारह बजकर पच्चीस मिनट के लगभग। ये टाइम मैनेज सही है। जब आप टेस्ट देते हो आपको अच्छे से पता है, खुद का इवोल्यूशन करिए, आपको अच्छे से पता है कि जब हम टेस्ट देते हैं तो कितने बजे शुरू करते हैं, सर दो और रह गया, सर दो और, ऐसे करते करते कितना टाइम लगा देते हैं। वो आपकी गलत आदत पड़ी हुई है आपको, ये टाइम मैनेज करेंगे आप। दूसरी बात मैं आपको बताऊँ कि जब कभी भी आप इस समय तक पहुंचो तो इससे पहले फ्री होकर क्यों बैठना है अपने को, क्यों किसी का मुंह तकना है, ठीक है। क्यों बैठेंगे हम, किसी को क्यों देखेंगे, हम अपने OMR शीट को देखेंगे, अपने पेपर को देखेंगे, हमारे नब्बे नंबर को देखेंगे, हमारे भविष्य को देखेंगे। इस समय तक ही आकर फ्री होना है। जब तक ये समय नहीं हो जाए तब तक कंप्लीट फिल नहीं करेंगे। एक दो क्वेश्चन बचा के रखो। मैं आपको बताऊं सीधी सी बात कि 12 बजे तक एग्जाम में 12 बजे तक आपके वो क्वेश्चन जो आपके सही है, आपने कर दिए हैं, कंसल्ट कर लिए, वो सारे फिल होने चाहिए साथ साथ। मैं अभी बताऊंगा OMR शीट कैसे भरी जाती है। 12 बजे से लेकर 12:30 तक या 12:25 तक सिर्फ वही क्वेश्चन के लिए आप कंसल्ट करो। 20, 15, 30 जो क्वेश्चन जितने भी है उन्हीं क्वेश्चन को जो आपको नहीं आ रहे हैं, बिल्कुल नहीं आ रहे। मान लीजिए समय हो गया बारह बजकर बीस मिनट, अब क्वेश्चन कंसल्ट करने का कोई फायदा नहीं है। अब जो है आप क्या करो, जितने बचे ना उतने भर डालो। इस समय आकर आपको पता होना चाहिए मेरे कितने क्वेश्चन रह गए और कैसे चलेंगे इस बारह बजकर बीस मिनट के, ठीक है। कैसे चलेंगे, OMR से पेपर की ओर चलेंगे, OMR से पेपर की तरफ चलेंगे। मतलब आप क्या करोगे, ठीक है, आप क्या करोगे, आप करेंगे कि मान लीजिए आपका तिरपन नंबर क्वेश्चन रह गया है तो तिरपन देखो, एक मिनट में देखिए आप, एक मिनट तो ज्यादा हो, एक सेकंड में देखिए तिरपन नंबर पर क्या है, इसका ये हो सकता है, कर दो फिल। मतलब पेपर में नहीं देखना आप ने, पेपर में नहीं देखना कि कौन सो किसो किसो रह गयो, किसो किसो रह गयो, ओ रह गयो, ते निशान लगा रखो सत्तर एक, बेटा वो क्या को निशान है भाई, वो निशान रेड है कोनी, अब भी सोचने लग जाए। OMR में देख लो कौन सा भरा नहीं हुआ है। लास्ट में OMR शीट को चेक करेंगे कि क्या हमने सही फिल किया है क्या, ठीक है। सारी चीजें देखो, एक क्वेश्चन भी रह ना जाए। लास्ट में रह जाने मैडम जी के हाथ में जानता जानता भर दीजिए एक, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। अब देखिए OMR शीट जो है वो किस तरह से अपनों ने फिल करनी है, इसको बड़ा कर ले थोड़ा, इजी वे में दिख जाएगा अपने को, ठीक है। हम्म, ये हमारी OMR शीट है और हमारे हाथ में है पेपर। मान लीजिए पहले आधे घंटे में हमने पचास क्वेश्चन करे, ईमानदारी रखो भाई, सीधी सी बात है। मान लीजिए पहले आधे घंटे में हमने पचास क्वेश्चन कर दिए। उस आधे घंटे में पचास क्वेश्चन जो हमने करे हैं, ठीक है, उनको क्या कर लेंगे आप, OMR शीट में निशान लगा लेंगे। निशान लगाने भरने नहीं है, एक हाथ में पे, हमारा जो पेपर है, पहले का सी, ठीक है, दूसरे का ए, तीसरे का डी, चौथे का ए, पाँच का सी, ये निशान लगा लो। फिर आ जाओ यहाँ पर, ये पाँच नहीं करे, ग्यारह का ए, तेरह का ए, ठीक है, चौदह का ए, पंद्रह का बी, ये तीन ये कर दिए, ठीक है। उसके बाद हमने देखा सोलह का ए, सत्रह का बी, अठारह का सी, उन्नीस का डी और इसका सी, ये हो गए। इस तरह से हमने पचास कर दिए। हैंड टू हैंड उनको क्या कर दो, फिल कर दो, फिल कर दिया। ये मैं अजीब से भर रहा हूँ, इसमें ऐसे ही भरा जाते हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी उनको फिल कर दो, ठीक है। जब आप ये टिक कर रहे हो ना, ख्याल रखें इस बात का, ठीक है, ख्याल रखें इस बात का कि जब ये टिक हो रहे हैं ना, पहले का बी दूसरे का सी, तब साथ में चेक करें क्या मैं सही भर रहा हूँ क्या, यहाँ गलती मत कर देना अगर टाइम बचाना है तो, अदरवाइज टाइम बचेगा तो उल्टा हो जाएगा सिस्टम। टाइम बचेगा तो जरूर, लेकिन क्वेश्चन नहीं बचेंगे। सही निशान लगाना आपकी जिम्मेवारी है भाई। ऐसे ऐसे भर दिए। अब पचास हो गए, अब दोबारा एक नंबर क्वेश्चन से लगो जो कर रहे हैं। एक लैंग्वेज उठा ली, मान लीजिए साइकोलॉजी वाला ये पार्ट है, इसमें ये इतने क्वेश्चन बचे हुए ना, इनको पढ़ो, जो कर दिया। अब ये पहले पचास भर दिए, उसके बाद साइकोलॉजी पूरी कर दी, मान लो तीस के, इसमें से दस क्वेश्चन और कर दिए तो दस के दस भर दो। अब आगे लैंग्वेज वन में चलो, कैप लगाया हुआ है पेपर के अंदर, ठीक है, पेन का ढक्कन जो है वो लगाया हुआ है, पेन का कैप जो लगाया हुआ है, और उस पेन के कैप से जहाँ लगा लैंग्वेज वन देखी, उसमें से मान लीजिए बीस क्वेश्चन और कर दिए अपनों ने, तो बीस के बीस भर दो। फिर लैंग्वेज टू में देखिए कितने कर दिए, दस क्वेश्चन भर दो, फिर एसएसटी भर दो। इस तरह से मान लीजिए, ठीक है, ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर आपने ये काम कर लिया, ग्यारह चालीस पर ये काम हो गया कि आपको जो आते हैं वो सारे सारे अपनों ने कर दिए। अब जो नहीं आते हैं ना, ग्यारह चालीस से लेकर बारह पच्चीस तक इनसे कंसल्ट करते रहो, बार बार पढ़िए, बार बार पढ़िए, बार बार पढ़िए, और बारह बजकर बीस मिनट तक आप प्रयास करेंगे कि हमारे जितने क्वेश्चन सही हो उसके उतने हम करें। और बारह बजकर बीस मिनट पर भाई साहब आपको इतना ही देखना है, OMR शीट से पेपर छठा नहीं किया हुआ, सातवां, आठवां, ये छह से लेकर दस तक नहीं, OMR शीट में देखो, इस पेपर में देखो, छठे का मेरे को लगता है सी ए है, कर दिया, सातवें का बी लग रहा है, आठवें का ए लग रहा है, नौवें का सी लग रहा है और इसका डी लग रहा है, हमने सारे फिल कर दिए। अब आपने क्या करा, इस पाँच से दस मिनट के बीच में आपने सारी पूरी OMR शीट कंप्लीट भर दी है। अब हमारा कोई क्वेश्चन, रिलैक्स, आपका पेपर पूरा हो चुका है, ठीक है। अब जैसा है जैसा कर दिया वैसा कर दिया। एक बात और ख्याल रखेंगे, मान लीजिए इकतीस का मैंने जो है वो क्वेश्चन करना था बी, ठीक है, और मैंने भर दिया ए, ठीक है। अब ये तो डेफिनेट है कि ये गलत भर दिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सर ब्लेड है के, ठीक है, कईयों को शर्म आती है ब्लेड मांगने में, वहाँ पे बोलो किन्ना मांगा रोला कर दे ऐसे वैसे, ठीक है, वो फिर अपनी टेक्निक अपनाते हैं, ठीक है। OMR डैमेज नहीं होनी चाहिए, आपकी OMR शीट कभी भी डैमेज नहीं होनी चाहिए। डैमेज का मतलब है कि OMR शीट में या पूरा कहीं रगड़ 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 माँ खरब बेज काट दे, वो नहीं करना आपने। OMR डैमेज नहीं होनी चाहिए। और OMR जो है वो क्या है, उसमें किसी भी प्रकार का फोल्ड नहीं करें, उसको रोल नहीं करें, आप इस तरह की बातें नहीं करें। OMR को बिल्कुल प्रेम से रखें, आपका भविष्य है ये, ठीक है। कई कार्बन कॉपी फाड़ते समय कार्ब है ना, टीचर आवाज आए कार्बन कॉपी अलग कर लो, लो सारों की अलग कर दियो। अरे कार्बन कॉपी अलग करनी है भैया, कार्बन कॉपी अलग करें, टाइम मैनेज करें, OMR शीट को अच्छे से भरें। एक बात और, ठीक है, एक बात और ख्याल रखें क्या कि जब आप ये काम कर रहे हो, ये OMR शीट भर रहे हो, तो आपके सामने निशान कुछ इस तरह से लगे हुए होने चाहिए, ठीक है। ये वो निशान है जो हमने कर लिए हैं, ये वो निशान है जो हमने करे नहीं है, और ये जो है राउंड वो है जो हमें चक्कर में डाल रखे हैं, यानी जो हमें तंग कर रहे हैं क्वेश्चन, ये हमारे टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है। तो जैसे ही आप इसको देखोगे ना एक बार फिल करने के, इसको क्यों देखना, अब आप इसको देखो, ग्यारह चालीस तक इसको देखेंगे आप, यानी ये क्वेश्चन देखेंगे जो हमने नहीं करे, इनको करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और फिर ग्यारह चालीस के बाद इनको जो है वो इस तरह से देखेंगे कि ये जो जितना समय लगे वो आप लगाइए पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन पर, कोई ज़रूरत नहीं है हमें किसी की इधर उधर नजरें मारने की, इधर उधर देखने की, आराम से बैठने। क्या करना है, बारह पच्चीस पर फ्री हो गए, पाँच मिनट पहले फ्री हो, वेल टाइम मैनेज्ड। बस व्यवस्थित रखिए अपने आप को, कोई बड़ी बात नहीं है पेपर में दबाव का आना, पेपर में जो टेंस हो जाना, पेपर के समय में इतनी तैयारी करिए, टेंशन तो होगी भाई, तनाव तो आएगा, लेकिन मैनेज खुद को रखना पड़ेगा। मैंने आपको बताया है। एक बात और रह गई, सिली मिस्टेक्स। सिली मिस्टेक्स का मतलब है क्वेश्चन आते आते गलत हो जाना। OMR शीट है ना जो, वो करो, उसमें भरते समय जैसे पढ़ रहे हो साथ साथ में OMR शीट भर रहे हो, गलत कर रहे हो, सिली मिस्टेक ज़्यादा हो गई। अगर ऐसे पूछे ना, आपसे पूछे, जैसे मैं प्रीवियस ईयर के पेपर की बात करूं कि महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम है, ठीक है, और आप जो जल्दी जल्दी भरे हो, चेतक कर दो, चेतक कर दो, गलत कर रहे हो ये। पहले OMR शीट में आप निशान भी नहीं लगाओ, आसान क्वेश्चन आते ही खुद को रोको, है ना, जैसे आमिर खान कहता है ऑल इज वेल, उसी तरह से आप बोलोगे, बोले दीदी रुक जाए एक बार, भैया रुक जाओ एक बार, ठीक है, खुद को रोकना। आसान आ गया क्वेश्चन, अब आराम से करेंगे, व्यवस्थित करें खुद को भाई, अच्छा लगेगा आपको। तो पेपर बहुत ही शानदार होने वाला है आप सभी का, अच्छा होने वाला है, खूबसूरत होने वाला है, खुशियाँ आने वाली है। खुशियाँ मनाइए, थोड़ी सी, थोड़ा सा अच्छा फील करिए। औखा काम है, मुझे पता है अच्छी तरह से कि सर कहने को आप कह सकते हो खुश रहिए, लेकिन रहें कैसे? व्यवस्थित करिए, विश्वास रखिए, हम पर विश्वास रखिए, आप जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हो उस पर रखिए, अपनी किताबों पर रखिए, अपने आप पर रखिए, अपने पास्ट पर जो विश्वास करिए कि हमने मेहनत करी है, हो जाएगा। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो बहुत शानदार पढ़ते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो कम पढ़ते हैं, फिर भी सिलेक्शन होगा।
मिलते हैं सिलेक्शन पर। आपके सिलेक्शन की वेट है हमें, आपके सिलेक्शन का इंतज़ार है हमें। ज़रूर कमेंट करेंगे एक बार जब सिलेक्शन हो जाए। I am selected, मैं सेलेक्ट हो गया हूँ। बहुत सारे लोगों को ये शब्द बड़ा प्यारा लगता है क्योंकि पिछले रीट में मैंने कहा था और हमारा सपना पूरा नहीं हो पाया, हो गया था लेकिन नहीं हो पाया। अब करेंगे उसको, जी जान लगा दीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में, धन्यवाद।